ठीक, एके मिश्रा साब, मम्ता क्योंकि इतिहास के पन्नों को पल्टे तब बारबार लेफ्ट की राजिती का जिक्र यहाँ पर इसलिए जरूरी हो जाता है, क्योंकि इतिहास में पिरुपूरा हो, पच्छिम बंगाल हो, ये एक महतपूर बिंदू रहे हैं, लेफ्ट की रा तब लोगसबा चुनाव में TMC और कॉंग्रेस का गडवन्दन था, UPA ने पहली बार जो है पांट दशकों से सबसे जादा सीटे जीतने वाले वामदलों को शिकस दी थी यहाँ पर, मैं इसका जिक्र कर रहा हूँ, मगर अब ये जटका इसे कहा जाए, ये मान लिया जाए कि लेट की रागिती बेश से खत्म होने की कागार पर है। जिन्दगी या कोई भी ऐसी चीज, नाम ये है कि समय के हिसाफ से आप अपने अनुसार को ढाल लीजिए, आप अपनी नीतियों को चेंज कर दीजिए, बिगेस्ट एक्जामपल आप देखे, माक्सवादी जितनी भी आइडियोलोजी थी पूरी दुनिया से गाया वो गई रशा तूट गया, चाइना ने भी 50% मतलब उन आइडियोलोजी को पकड़े रखा और 50% उनों ने जो है एकोनामी को अपना ओपन कर दिया, मतलब पैसों की तरफ ये लोग भागना शुरू हुए क्योंकि जिन्दगी की जरूरते होती है, तो कॉम्मिनिस्ट पार्टी का जो वहां पर ढहा, देखे इसके दो-तीन डीजन होते है, कोलकटा में मंता बनेर जी ने क्यों हराया, तीस-पैतिस साल से वहां पर थे, मानों सो भाव अगर देखा जाए, तो पैतिस साल तक आपकी सेम फिलोसफी है, सेम नेता है, सेम वादे, सेम इरादे हर इलेक्शन में मोनोटोनस नेचर से आदमी ऊप जाता है, वोटर भी ऊप जाते हैं, और आपके जो वरकर हैं, वो खुद भी इनेक्टिव हो जाते हैं, कोई एक फिल्म बार बार आप देखोगे, कोई एक गाना कितनी बार आप सुनोगे, सेम कॉंसेप्ट यहां पे लगता है, भाश्पा सब लोग करते हैं, और टाइम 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 पे कॉंग्रेस ने भी किया, सभी ने किया, यहां पे जीत दो फैक्टर के कारण हुई है, जिससे कि आपको लग रहा है, कि यह माक्सवादी या कम्निस पार्टी यह आइडियोलोजी वहां पे जो ढह रही है, जो आपने बुल जाते हैं, बार-बार वही जाते हैं, कुछ वो नया नहीं कर पाए, जिसके कारण एक बहुत जवर्जस्त एंटी इंकमबेंसी का महौल और पब्लिक वहां पे उबन जैसी होती है, यहां तिरुपूरा का जहां पर जिक्र है, एक के मिश्रा साब मैं आपके पास आओंगा, उन में से 49 की जमाना तक जब्त हो गई थी, महस एक या डेट फीज़ी के आसपास जो है उसको वोट मिले थे उस वक्त, लेफ्ट 50 सीटे जीत कर सकता में आई थी, मगर आज की सीटी बिलकुल जुदा है, आप भी आप मानेंगे कि बीजेपी की रणनीतिक ताकत नहीं सम्यक बात कॉंग्रेस के संगठन या कॉंग्रेस की जो दिक्कत है, कॉंग्रेस के वोट मेंग के सब बातें कह दी हैं, मैं उनसे भी सहमत हूँ, कॉंग्रेस ही होते हुए भी, जबकि मुझे उसका बचाओ करना चाहिए, मैं फिर से कहता हूँ कि जहां हमारी संगठनात्म कमजोरिया मंदर बैठ करके बात करेंगे एक बात दूसरी बात लोगतंत्र में जीत बहुत महत्तुकूर होती इसमें कोई दोराय नहीं लेकिन जिस तरीके से जीत येन केन प्रकारेण अगर जीत करनी है तो वो देर से सही लोगतंत्र की जड़ों में मठा डालती है आज तिर लोगों ने कहें वो आने वाले दिनों में वो देखे जाएंगे कि रास्ट तोड़क ताकतों के साथ आप खड़े हो करके कैसे रास्ट को जोड़ने की बात करेंगे यह अगर आम शूंने पे आये हैं हम हार गए हैं तो अगर रननेतिक कमजोरी नहीं होगी तो हम जीट जाते तो क्या ये मान रहें कि वो रणनेति कम जोरी है आला कमान गंभीर नहीं था ये फिर से मैं आप से बताओ कि आला कमान हमारा पूरी तरीके से गंभीर था आला कमान की गंभीरता में कहीं कोई कमी नहीं है अगर आला कमान गंभीर नहीं होता भाजपा की जीत हुई है लेकिन आपको जान करके आश्च्य नहीं होगा कि साथ परसेंट जो भारती जनता पार्टी के केंडिडेट हैं वो कंग्रेस के या तर्णमूल कंग्रेस के अमैलेज या उनके नेता है कोई भाजपा का नेता नहीं है उसके से ये अपने आप में एक सच है इस सचसे रूपरू हमें नहीं होना है लेकिन हमारे मित्र और आज की डेट में हमारे लोग अगर ये सिर्फ मानने लगें कि किसी भी तरीके से लोगतंतर में सिर्फ जीती बहुत उपूर है तो भगवान बचाए ऐसी उससे शशिकान तिवारी अगर इस बात का फायदा वोट आते हैं तो फिर ये आपके घर की रणनीतिक चूक कहेंगे से एक बड़ा पुराना शेर था इसको इसको आप भी सुन लीजे और मिश्रा जी भी सुन ले कि जलते घर को देखने वालो फूस का छप्पर आपका है आगे हवा का तेज है जोका और मुकदर आपका है उसके कतल पे मैं भी चुप था अब मेरा नंबर आया और मेरे कतल पे तुम भी चुपो अगला नंबर आपका है आज की डेट में अगर किस तरीके से पोचिंग करके लोकतंतर का अपहरण किया जाएगा तो आज भारती जनता पार्टी लोकतंतर का अपहरण कर रही है कर दूसरी पार्टी या लोकतंतर का अपहरण करेगी उसमें ना आप बचपाएंगे ना हम बचपाएंगे अगर सब कुछ करके जीत कर रहे होते तो हमने भी जाती और धर्म की राजनिती पर नहीं जाओंगा इतिहास के पन्ने पल्टेंगे किसने कितनी धर्म और खी राजनिती की है उस सब जानते हैं एक सेकेंड शाशिकान सार जीत को लेकर इतने ज्यादा खुश हैं आप लोग और 2019 पर इसका असर क्यों पड़ेगा ये समझाएगा ज़रा मैं 19 पर समझाता हूं लेकिन मैं थोड़ा सा पंजी और राजबूत जी की बातों पर एक एक लाइन कहना चाहूंगा पंजी ने कहा कि वहां सेप्रेटिस्ट पैदा हो गए या आप याद करिए 35 साल पहले जब कांग्रेस की सरकार होती थी पूरी देश में तो उसी समय असम के अंदोलन से पुरवत्तर राज्यों में छोटे छोटे पार्टियां पैदा हुई तो वो कांग्रेस की देन है कि अब तरफ पूरों राज्यों में इस तरह के सेप्रेटिस्ट लोग पैदा हुए इनके नीटियों के कारण पैदा हुए जिसका आज आज जो है रास्ती मूल सो रूप में वो लो आने को पूरा तयार हैं दूसरी बात कि यह जो सेर पढ़ रहा हैं हमारे कांग्रेस के प्र प्रवक्ता जो है और पीचारे देखो वाई इनको सेर काने दीजिए और सेर काने के अलामा पूरे देश के कुछ बचा नहीं है हाँ एक बात जरूर है कि लेफ्ट पार्टी जो हिंदुस्तान में कभी हुआ करती थी आप तो उनका उन्मूलन हो गया वो खतम हो गये और लेफ्ट पार्टीओं के जगा जो दो चार राजे लेफ्ट के पास होते थे आज कांग्रेस वैसे दो तीन राजे ले करके लेफ् पूरे प्रके जन्ता पार्टी जन्ता पार्टी में अच्छा मुझे एक बात बताईए कि योगी जी वहां पर प्रिचार करने क्यों गयते आप समझा सकते हैं ऐसा कौन सा विजन लेकर गयते हुआ बताईए नहीं जाएंगे उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज के मुखमंत्री है देश के लोग पर ये नेता है उत्तर पुरा में गयते त्रिपुरा में जो हमारे मत दाता है हमारे हमारे देखें के इंदर के सभी मंत्री कार करता के नाते सभी मुखमंत्री कारगता के नाते जिन राजियों में चुना होता जाते है क्यों उत्तरपुरा विवयर्णार रास्ता के लोगों अपना कर रास्ता खुल गया है यह लोगी जी और विगश्टी समझा ने क où चाहितिर है पर और यहीं समझाने जाते है वहां पर पर देखे मुक्ampan की क्या समझते हैं वहां पर भारती जंता पार्टी के क्या ऐसी सिटी में जहां पर भीजेपी की यही आक्रम कराने जीती रहेगी अकेले दम पर जीत हासिल कर पाएंगे जहां पर कॉंग्रेस को साथ बठाने को आप लोग क्यार नहीं हो रहे देखे हम पूरी इस्तिती पे नजर रखे हुए हैं और अभी जो चुनाव हुए हैं वो बहुत महत्पून चुनाव हैं तीन रज्जों के लेकिन अगर आप लोग सबस सीट वाइस जाएंगे तो बहुत कम है यानि कि इसका बहुत जादा इंपक्ट नहीं होने वाला है आप पूरे देश्वर में देखेंगे अभी तक 15 से लेकर 20 तक उपचुनाव हुए हैं पूरे देश के अंदर और जादा तर उपचुनाव हों में वीजेपी हारी है तो वो भी संकेत लेना चाहिए यानि अगर आप निशन देखेंगे भारत वर्ष में देखेंगे तो वीजेपी के खिलाफ जो है जो सदो कहीन निकल कर आард आप यह देखिए कि left left के कार करता है केडर बेस्ट पार्टी है उसका मुकाबला करने के लिए जो बीजेपी के आइडिलोजिकल पेरेंट है यानि आरसस जिसको मैं सांस्कृतिक संगटन नहीं मानता हूं बलकि पॉलिटिकल संगटन मानता हूं क्योंकि बीजेपी के जाने से पहले यह वहाँ पर जमीन तयार करत क्योंकि यही आत्रमक रणनीती और ज्यादा अधार देगी 2019 में 2018 की आखिर में ऐसी सिती में अखलेश ज्यादा कैसे सामना करेंगे और हो भी यूपी जैसे बड़े राज्ये का जहां से सत्ता का दिल्ली की सत्ता का रास्ता यहीं से ओकर गुजरता है तब भी आपरों को क पहले भी आपकी चैनल पर कहाच चुके हैं कि लारजर पोलिटीकल अलाइज बनानी की कोशिश में हम लगे हुए हैं और हम यह देख रहे हैं उसकी समभावना का यHEAR परटा कि पुरी समझावना तलाशनी की कोशिश कर रहे हैं और हम भी जानते हैं कि देश के सामने चैलेंज इसल्ए है कि जो सोशल जेस्टिस्स की सुछल्जय से करने की हमारी पार्टी बात कर दी है इसके लिए हम प्रयासरत हैं और 2019 तक हम इस पर काम्याप भी होगी आप लोग साथ नहीं खड़े हो पाते और लोगसभा चुनाव का जिक्र आप कर रहे हैं यह भी सवाल खड़ा होता है यहां पर एक उधारण के तौर पर आपको करने का वक्त आया तब आप लोग साथ में खड़े हो पाए देखे बिल्कुल तिलंजी आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कई बार राजनिति की सतरह की मजबूरियां है लेकिन हमारा अभी भी प्रयास है कि हम जो लाइक माइंड़ी पार्टी हैं जो संविधान को बचाना चा आप तो देश की राजनिति को बहुत करीब से देख रहे हैं समझ रहे हैं यही तो रुक रहने वाला है अभी शशिकान तिवारी साथ यह नहीं समझा पाए कि हमारे मुख्य मंत्री तिरिपुरा में जाकर क्या प्रचार में कहते हैं या फिर केरल में जाकर क्या कहते हैं य यहां महागडबंदन का जिक्र करते हैं, यहां स्वार्था भी होता है रादमीटी पर, कैसे कर पाएंगे लोग? खासकर उत्तरी भारत की जनता तो कि वह बहुत जेल चुकी है, बहुत जादा उत्रस्त है और उसके प्रणाम आप देखिए बाइयरेक्शन में दिखाई देने लगे हैं, लेकिन फिर वही होगा जैसे कि तृप्रा में भी आपने देखा, अब योगी आदितना जी गए वहा अगर आप देखें वहां का फूटेज, तो एक जो है कि धर्म गुरू के माफिक जो है, आधितनाद बैठे हुए है, उन्होंने सभा लगाई हुई है, उपर बैठे हुए आसन में, नीचे सारे पिछड़े जो है लोग है, वो बैठे हुए घुटने के बल, और उनको प्र सिंदा पर्टी सिव हर बात में जो है धर्म, आपने गुजरात में भी धर्म को लेकर आई है, तो मुझे लगता है कि बनाम लेफ्ट होने वाला है, इसकाल सिक यहां पर संदेशा जो है, या अंदेशा जो है, क्यूश पंत्र साब दे रहे हैं, केरल में आप होगा जीत, केरल में या कैलकटा बगरे में जो और इनके विपक्षी पार्टी है, उनके मनोवल को तोड़ने में ये बहुत सहायक रहेगा, क्योंकि पार्टी वहां पे हार गई, पार्टी का एक धड़ा या एक पर्टिकलर एक या दो स्टेट का सारा का सारा जो वर्क फोर्स है नेता है, वो बहुत demoralize होंगे, इसका impact केरल पे 101 परसेंट जाएगा, आने वाले चुनाओं में भी जाएगा, और ये पूरे नौर्थ इसको पेनेटरेट करने का, बंगाल को पेनेटरेट करने का, अपने पैर जमाने का, बीजेपी ने क्यों इसको इतना सीरियसली लिया, सभी लोग बोल रहे हैं कि ये बड़े चोटे-चोटे स्टेट है, देखिए मैं आपको बता दू, बीजेपी दूसरी पार्टियों से, कॉंग्रेस सपा, इनकी USP क्या है, आप ये समझने की कोशिस करिए सर्थ, ये बहुत micro level पे जाके चीजों को करते हैं, बीजेपी ने सीट नहीं जीती है, बीजेपी ने यहां पे प्रहार किया है, बीजेपी ने इन लोगों को इंगेज कर लिया है, और ये लोग समझ नहीं पा रहे हैं, और हार पे हार मिलते जाने के बाद होता क्या है, आपकी पाल्टी के जो ground level के कारे करता है, वो इतने उदासीन हो जाते ठीक है, फाइनल फाइनल कमेंट 20 सेकिंड सबको, एक सबसे पहले सुरेंजी आपके पास आना चाहेंगे, मन्थन तो होता है, विश भी निकलता है, लेकिन कॉंग्रेस के भीतर विश पीने को कोई तयार नहीं होता, यहीं कमजोरी है, ये आपका अपना मानना है, हमारा आत हम लोग हारे थे, तो पंजाब का चुनाव और गोवा का चुनाव हारे हैं, तो मेगाले का चुनाव हम लोग जीते हैं, कारेकरता के लेबल पर मीडिया के ग्रुप में बैठ करके ये बता देना बहुत आसान हो जाता है, कि हम लोग काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन तिलग ज है उसका अपना एक निश्चित पेस होता है और एक बात का मैं और बता दूं कि आज जो बात की जा रहे हैं कि उत्तर पूरो आज विकास की पस्तर आप आप जो बात कह रहे हैं जो मन्थन का जिक्र कर रहे हैं लोग तंत्र में 1984 में तिलक दो सीटों पर थी भारती जनता पार आप दो सीटों पर आना चाहरे हैं किया अगर जनता देखिए बड़ी सपस्ट रूप से जनता हमें जहां रखना चाहेगी हम वहां रहेंगे जनता की सेवा में कमी नहीं करेंगे लेकिन एक चीद ठीक है ये आपका आपका आकलन हो सकता है और मीडिया का अगर आपका निर कि जल्दी से अब केरल में होगा कि दर्म कि रानिती केरल में जीतेंगे और आपने प्रस्ट मुझ से पूछा था कि 2019 हम 2019 भी जीतेंगे उसकी ये पूरी जलक आपको स्थिक सामने दिखाई दे रही है ये ये पूरे देश का इस समझों योगी जीता होगा है केरल में केरल में हम इसी लिए पको उखाड फेकेंगे और उसके बाद से हम पस्चिन बंगाल और मुरी सारी जीतेंगे और 2019 गांदी साब कैसे रोकेंगे इनके विजयरत को देखें मैं समझता हूं कि इन जो इलेक्षिंस हैं इनसे बहुत जादा मायनी नहीं निकालने चाहिए और दिली उलक्षिंस को हारने के बाद और बिहारे लेक्षिंस को हारने के बाद मुदि जी के परफॉरमनस पुर इंडिकेटर नहीं मानती है तो बाकी अलेक्षिंस को फिर यह क्यूं अभर да यह जित रहे है और दूसरी विपक्षी दुलों में एक हताशा तो पैदा होती है और कही ने की सवाल उठता है कि आखे जनता किस को किस तरह से अपना रिस्पांस दे रही है तो ये निशित उसे पड़ेगा लेकिन ज़रूरी नहीं कि इसे हताशा पैदा हो क्योंकि जो बीजेपी की सरकार है उसने साड़े चार साल में क्या किया है कितना फाइदा हुआ है महेंगाई वैसी ये सब चीज़ों को जब तक अगर रुपकी दर्सांस नहीं ले जाएंगे और मुद्दों से हटकर चुना होता है और संकेत बिल्कुल साफ है कि 2019 में भी ऐसा होने वाला है तो एक जुट कैसे हो पाएंगे ये मेरी सबसे ज्यादा मुझे आश्चर यह होता है जो मैंने अभी बोला कि बीजेपी ने बहुत अच्छे तरीके से इनको साइटोलोजिकल वार फेर में इंगेज कर लिया है फरक आप देख रहे हैं ससीकान तिवारी जी दहार रहे हैं बाकी के मेरे दोनों मित्रों मतलब इतने सुस्त बैठे हैं मेरे काने का मतलब है कि ठीक है आप देख रहा हो कि जी हम 2000 जीत लेंगे यूपी जीत लेंगे तुल लिए चोटी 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 जीत और हार अभी आप दो गयाँते कि बाइलेक्शन जीतने के आप आम इतना हाई हो जाता है सर यह चोटी चोटी हार और जीत इतने परेज जीत में और फर्द में परिवर्ति हो जाती है सर आप मुझे यह बताइए आप चिल्लाने को अगर आप बहुते हैं तो यह बहुत आपको मुवारक हो हम इस बहुत को करने के आदी नहीं है सर अपनी बारी पर भूटे लेकिन इस तरीके की राजनेती कारेकरताओं को और प्रसिक्षित राजनेती कारेकरताओं के उपर इस तरीके के अनर्गल आरो पूचित नहीं है अपने घरवारों से हाते हैं अब घरवारों ने कारेकरताओं को हतास कर दिया आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुलफीद गांदी साब आपका भी बहुत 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 शुक्रिया अब्दुलफीद गांदी साब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया सुरेंज राजपूल साब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया झाल झाल